डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको। फ्रंट बम्पर आपको अलग से मिल जाता है और इसमें आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड फ्रंट एक्सल देखने को मिलता है। डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल मिल जाता है। Fully automatically depth and draft control valve के साथ टॉपलिंग मिल जाता है। नमस्कार किसान भाइयों, आज की एक नई शानदार और फ्रेश वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम लेकर आए हैं इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर में आने वाला रिसेंटली हाल ही में महिंद्रा की तरफ से फोर सिलेंडर ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू वीडियो। तो वीडियो में जानेंगे इस ट्रैक्टर के हम डायमेंशन, फ्यूल एफिशिएंट और हाइड्रोलिक की सारी खूबी हम जानेंगे। दोस्तों, सबसे पहले इसकी हम अगर इंजन की बात करेंगे, इसमें आपको इंजन मिल जाता है सैंतालीस एच पी के जो बॉस का four inline pump diesel natural aspirated वाले इंजन के साथ में आता है। और यहाँ पे आपको सिंगल लीड डीजल फिल्टर मिल जाता है जो सीधे किसानों को फायदा मिलता है। यहाँ पे आपको जेसीबी और डोजर के लिए पहले से प्रोविजनल करा के देती है कंपनी। और इस ट्रैक्टर की अगर हम एयर क्लीनर की बात करेंगे तो ड्राई टाइप एयर क्लीनर मिल जाता है। और अलग से आपको इसके एयर क्लीनर के बगल में जो रेडिएटर होता है वहाँ पे आपको कंपनी एक प्रोटेक्शन लगा के देती है, क्योंकि ज़्यादा बेहतर हवा जा सके जो ज़्यादा देर तक काम करने में सक्षम है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम आगे की बात करेंगे तो इसमें आपको नीचे के तीन सौ निन्यानवे एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो ऊबर खाबड़ वाले रास्ते में बड़े आसानी के साथ यह ट्रैक्टर चलने में सक्षम है। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम फ्रंट बम्पर की बात करेंगे तो इसमें आपको 80 केजी का फ्रंट बम्पर मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर में फोरविल ड्राइव के नाते इसमें चारों ट्रैक्टर में ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलता है। दोस्तों, जिस ट्रैक्टर का हम फुल डिटेल रिव्यू लेकर आए हैं ये है महिंद्रा की तरफ से हाल ही में लॉन्च यूवो टेक प्लस पाँच पचहत्तर डी आई, जो ये सैंतालीस एच पी ट्रैक्टर ट्रैक्टर है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम आगे से लुक की बात करेंगे तो महिंद्रा का अट्रैक्टिव लुक मिल जाता है और दो हेलोजन प्लस आपको क्रोम फ्लेश जानी जाली के साथ ही आपको जाली देखने को मिल जाती है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम बाहिने दाहिने तरफ की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको महिंद्रा ईवो टेक प्लस पाँच पचहत्तर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश जाली देखने को मिल जाता है। और साइलेंसर में अलग से एक कंपनी हेड गार्ड लगा के देती है क्योंकि गर्म हवा ड्राइवर के पैरों में ना जा सके। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम पंप की बात करेंगे, डबल पंप मिल जाता है, एक हाइड्रोलिक और एक एक पावर स्टीयरिंग के लिए। दोस्तों, वही इस ट्रैक्टर की अगर हम बैटरी की बात करेंगे तो इसमें आपको एमरॉन का सबसे ट्रस्टेड ब्रांड 90 एम्पियर के बैटरी मिल जाते हैं और इसमें पचासी एम्पियर का ऑप्शनल भी देखने को मिल जाता है। इसकी अगर हम डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग की बात करेंगे तो इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज में यह पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग के साथ लॉन्च कर दिया है। अब इस ट्रैक्टर की हम बाएं तरफ चलते हैं और यहाँ पे अगर हम टोल बॉक्स की बात करेंगे तो सबसे लोहे आपका हैवी आपको टोल बॉक्स मिल जाता है, जो बड़े आसानी के साथ आप टोल को रख सकते हैं। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम टायरों की बात करेंगे तो छः पचास सोलह के टायर मिल जाते हैं और हम पीछे के टायरों की बात करेंगे तो चौदह नौ अट्ठाईस का टायर मिल जाता है और तेरह छः अट्ठाईस का ऑप्शनल भी आप ले सकते हैं।
इस ट्रैक्टर की अगर हम लाइटिंग की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको एलईडी लाइट कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम सेल्फ स्टार्टर मोटर की बात करेंगे तो 12 वोल्ट दो किलोवाट के सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाते हैं। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम फुट स्टेपर की बात करेंगे, इसमें आपको लोहे के कंपनी फिटेड फुट स्टेपर देखने को मिल जाता है।
इसकी हम ट्रांसमिशन।
और इस की बात करेंगे, इससे पहले इसके हम ऊपर प्लेटफॉर्म के ऊपर चढ़ते हैं और यहाँ पे हम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और एसी डी सी लीवर के बारे में जानेंगे। सबसे पहले इस ट्रैक्टर की अगर हम प्लेटफॉर्म की बात करेंगे तो काफ़ी बढ़िया प्लेटफॉर्म देखने को मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करेंगे तो इसमें आपको analogue digital system instrument cluster देखने को मिल जाता है, जो इस ट्रैक्टर में सबसे खास बनाता है जो इस श्रेणी में। और इसकी हम इंजन की बात करेंगे तो यह ट्रैक्टर इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम पे वर्क करता है, जो महज सोलह सौ आरपीएम पे यह पाँच सौ चालीस पीटीओ जनरेट कर देता है। और यहाँ पे बारह तरह की इन्फॉर्मेशन आपको इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको लाइटिंग के सारे यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ से मिल जाता है, जो सारे कंट्रोल आप यहाँ से कर सकते हैं। और ये बैक लाइट का दिया हुआ है। और इस ट्रैक्टर में आपको एक्सीलेटर भी देखने को मिल जाता है, जो बगल में होते हैं। और चार्जिंग के लिहाज से कंपनी फिटेड इसमें एक पोर्टेबल चार्जर भी लगाकर कंपनी देती है, जो ड्राइवर को काफ़ी मददगार साबित होता है। और यहाँ पे आपको चौकसेंस मिल जाता है और यहाँ पे आपको चाबी लगाने के लिए लाइव दृश्य मिल जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम गियर की बात करेंगे तो बारह आगे के और तीन पीछे के गियर मिल जाते हैं, जो फुल्ली साइड शिफ्ट कॉन्स्टेंट में टाइप आपको गियर देखने को मिल जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम ब्रेकिंग की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में ओ आई बी यानी इमर्सिव ऑयल ब्रेक मिल जाते हैं, जो ये लो स्मूथ और सबसे कम मेंटेनेंस के लिए जाना जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम हाई लो की बात करेंगे तो ये ट्रिपल गियर से लेस है, जो हाई लो और मीडियम जो सुपर सीडर चलाने के लिए काफ़ी उपयोगी माना जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम क्लच की बात करेंगे तो इसमें डुअल क्लच ऑप्शनल है और यहाँ पे इंडिपेंडेंट पीटीओ लीवर मिल जाता है, जिसके सहारे आप किसी भी ऑपरेटर ऑपरेटर को बड़े आसानी के साथ आप यंत्र को चला सकते हैं। और यहाँ पे फोर व्हील और टू टाइप का ऑप्शनल मिल जाता है। यहाँ पर रास्ते पे चलाते टाइम आप टू व्हील पर ट्रैक्टर को ऑपरेट कर पाएंगे, या तो खेत में चलाइएगा तो आप फोर व्हील ड्राइव का उपयोग कर सकते हैं। वही इस ट्रैक्टर की अगर हम यहाँ पे सीट की बात करेंगे तो एडजस्टेबल सीट मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर की अगर हम फ्यूल टैंक की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट साठ लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम टायरों के ऊपर की बीच की अगर बात करेंगे तो काफ़ी बढ़िया स्पेशल कंपनी लगा कर देती है, जो कदवा में चले तो ये बढ़िया अच्छे क्वालिटी के ढंग से यह टायरों में मिट्टी न पकड़े, इसके लिहाज से कंपनी इसमें देती है। दोस्तों इस ट्रैक्टर की अगर हम डिस्ट्रीब्यूटर और लग्जरी वॉल्व की बात करेंगे तो कंपनी फिटेड इसमें एक लग्जरी वॉल्व मिल जाता है, जो यह ट्रॉली चलाने के लिहाज से काफ़ी उपयुक्त माना जाता है।
दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम पीछे की जैसे कि बात की पीटीओ पावर की तो ये सैंतालीस एच में पहला ऐसा ट्रैक्टर है जिसमें आपको बयालीस एच के ही पीटीओ पावर देखने को मिल जाता है, जो सोलह सौ रेटेड आर पे ये जनरेट करता है। और इस ट्रैक्टर में आपको 540 विथ मैनुअल 540 पीटीओ रेस देखने को मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में सत्रह सौ के जी का लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाता है, जो इस श्रेणी में सबसे बेहतर दिया गया है। और यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर लाइट का पोजीशन देखने को मिल जाता है और एलईडी ब्रेकिंग लाइट सिस्टम जोड़ने के लिहाज से कंपनी से पहले से प्रोविजनल करा के देती है। इस ट्रैक्टर की हम पीछे की लाइटिंग की बात करेंगे, सिंगल हेलोजन बल्ब मिल जाते हैं और एलईडी ब्रेकिंग लाइट सिस्टम देखने को मिल जाती है। अब इस ट्रैक्टर की हम दाहिनी तरफ़ की बात करेंगे, लुक की बात करेंगे तो काफ़ी अट्रैक्टिव और महिंद्रा का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। उम्मीद करते हैं कि आपकी जानकारी अच्छा लगा होगा। जय जवान, जय किसान।